पांचवें चरण में प्रतापगढ़ में भी मतदान है और प्रतापगढ़ जिले की 7 सीटों पर इस बार कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है। क्या है प्रतापगढ़ की 7 विधानसभा सीटों के समीकरण, आइए अब आपको समझाते हैं।
प्रतापगढ़ जिले में विधानसभा की 7 सीटें हैं। 2017 में यहां 4 सीटें भाजपा और अपना दल ने जीती थीं, एक सीट कांग्रेस ने और 2 सीट निर्दलियों ने जीती। प्रतापगढ़ की जिस सीट की सबसे ज्यादा चर्चा है वो है कुंडा, जहां पिछले 3 दशकों से राजा भैया का सिक्का चलता आया है। लेकिन इस बार सपा ने न सिर्फ राजा भैया के सामने उम्मीदवार उतारा है, बल्कि उन्हीं के राइट हैंड रहे गुलशन यादव पर दांव चला है। उधर भाजपा ने सिंधुजा मिश्रा और बसपा ने मोहम्मद फहीम को मैदान में उतारा है। प्रतापगढ़ की रामपुर खास सीट भी बेहद खास है, जहां लंबे समय से कांग्रेस का दबदबा रहा है। यहां 9 बार प्रमोद तिवारी विधायक रहे और 2 बार से उनकी विरासत उनकी बेटी आराधना मिश्रा संभाल रही हैं। उनके सामने भाजपा ने नागेश प्रताप सिंह को और बसपा ने बांकेलाल पटेल को मैदान में उतारा है। इनके अलावा प्रतापगढ़ की सदर सीट की भी खासी चर्चा है। यहां से सपा की सहयोगी पार्टी अपना दल कमेरावादी की मुखिया कृष्णा पटेल मैदान में है। उनकी टक्कर भाजपा के राजेंद्र मौर्य से बताई जा रही है, जबकि बसपा ने यहां आशुतोष त्रिपाठी और कांग्रेस ने नीरज त्रिपाठी पर दांव चला है। प्रतापगढ़ इकलौता ऐसा जिला है जहां कई कद्दावर नेताओं का दबदबा है, लेकिन 22 की लड़ाई में प्रतापगढ़ का राजा कौन बनेगा ये देखना दिलचस्प होगा। ABP Ganga के लिए प्रतापगढ़ से मनोज त्रिपाठी की रिपोर्ट।
तो प्रतापगढ़ का पूरा सियासी समीकरण आपने देख लिया, प्रतापगढ़ अहम क्यों है ये भी आपने जान लिया। अब आइए फटाफट से आपको बता देते हैं कि प्रतापगढ़ की सबसे हॉट सीट कौन सी है। तो देखिए, प्रतापगढ़ की कुंडा सीट सबसे हॉट सीट है और यहां पर कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है, क्योंकि यहां पर जेडीयू से हैं रघुराज प्रताप सिंह यानी कि राजा भैया, जिनका दबदबा इस सीट पर रहता है। तो वहीं समाजवादी पार्टी ने कभी राजा भैया के राइट हैंड रहे गुलशन यादव को ही चुनावी मैदान में उतारकर इस मैदान को यानी कि इस चुनावी जंग को दिलचस्प कर दिया है। क्यों है ये टक्कर, आइए ये भी आपको बता देते हैं। दरअसल 2002 के बाद सपा ने पहली बार यहां पर प्रत्याशी उतारा है, यानी इस कुंडा सीट पर प्रत्याशी उतारा है, गुलशन यादव को प्रत्याशी बनाया है समाजवादी पार्टी ने। 2002 के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब समाजवादी पार्टी ने अपना प्रत्याशी यहां पर उतारा है और अखिलेश यादव ने जमकर इस सीट के लिए बयानबाजी भी की थी। कुंडा और कुंडी को लेकर जो बयान है वो काफी चर्चाओं में रहा था। इस सीट का जो मुकाबला है वो दिलचस्प नजर आ रहा है, क्योंकि गुलशन यादव पहले राजा भैया के साथ ही थे। अखिलेश यादव ने कुंडा में प्रचार भी किया और जमकर उन्होंने बयानबाजी भी की है। अब कुंडा सीट के बाद आइए आपको बताते हैं कौन सी दूसरी सीट है जिस पर मुकाबला दिलचस्प नजर आ रहा है, जहां पर मुकाबला कड़ा नजर आ रहा है। तो वो है रामपुर खास की सीट, जहां पर आराधना मिश्रा कांग्रेस नेता और समाजवादी पार्टी के जो नेता हैं उनके बीच में कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है, यानी कांग्रेस वर्सेस समाजवादी पार्टी की जंग इस सीट पर नजर आती है। रामपुर खास में कांटे की टक्कर इन दोनों ही राजनीतिक दलों में नजर आती है, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के बीच में। क्यों है अब ये भी आप समझ लीजिए। दरअसल प्रमोद तिवारी के दबदबे वाली ये जो सीट है रामपुर खास, और प्रमोद तिवारी की विरासत आराधना मिश्रा संभालती हुई नजर आ रही हैं, उनकी विरासत को आगे बढ़ाती हुई नजर आ रही हैं। ये भी आपको बता दें कि 2017 में इसी सीट से आराधना मिश्रा जीती थी, लखनऊ तक पहुंची थी और एक बार फिर से इसी सीट से वो चुनावी मैदान में है। नागेश लगातार 2 बार चुनाव हार चुके हैं, इसलिए वो इस बार प्रमुख दावेदार माने जा रहे हैं। इसलिए कांटे की टक्कर इस बार रामपुर खास सीट पर देखी जा रही है, क्योंकि आराधना मिश्रा एक बार फिर से मैदान में है। इस अगर हम बात करें, इस पूरे चुनावी गणित को अगर समझें तो ये दोनों जो नेता हैं वो आमने सामने नजर आ रहे हैं और इसीलिए हम कह रहे हैं कि प्रतापगढ़ की रामपुर खास पर भी जो जंग है वो नजर आ रही है। तो लगातार एक एक जानकारी ABP Ganga आपको देता रहेगा। बस कुछ ही वक्त बाकी है मतदान शुरू होने में, वो भी हम आपको बताएंगे, तस्वीरें तमाम दिखाएंगे।